Ladli Behna Awas Yojana first installment. इस दिन जारी होगी ladli behna awas yojana की पहली किस्त के पच्चीस हजार रुपए। देखें वीडियो में संपूर्ण जानकारी। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा ladli behna awas yojana का संचालन किया जा रहा है, जिसके तहत जल्द ही लाभार्थी महिला के बैंक खाते में योजना की पहली किस्त ट्रांसफर की जाने वाली है। ladli behna awas yojana क्या है? ladli behna awas yojana प्रधानमंत्री आवास योजना के तर्ज पर चलाई जाने वाली वह योजना है, जिसके तहत गरीब महिलाओं को पक्का घर उपलब्ध करवाने के लिए सरकार के द्वारा एक लाख तीस हजार रुपए की आर्थिक सहायता राशि उपलब्ध करवाई जाएगी। यह राशि लाभार्थी महिला को तीन किस्तों में मिलेगी, जिसकी पहली किस्त पच्चीस हजार रुपए की, दूसरी किस्त पिचासी हजार रुपए की और अंतिम किस्त बीस हजार रुपए की होगी। इस योजना को लॉन्च करने का मुख्य उद्देश्य राज्य की गरीब महिलाओं को अपना पक्का मकान उपलब्ध करवाना है। हेलो दोस्तों, आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं, अपना समर्थन दिखा सकते हैं और विशेष सुविधाओं का लाभ अर्जित कर सकते हैं। ladli behna awas yojana का लाभ किन किन महिलाओं को मिलेगा? ladli behna awas yojana के तहत चार लाख पिचहत्तर हजार से अधिक हितग्राहियों को लाभ मिलने वाला है। इस योजना के तहत उन महिलाओं को लाभ मिलेगा जिन्हें किसी भी आवास योजना से लाभ नहीं मिल पाया है और आज भी वे आवासहीन है। इस योजना के तहत गरीब महिलाओं को पक्के घर उपलब्ध करवाए जाएंगे। Ladli Behna Awas Yojana first installment. Ladli Behna Awas Yojana के तहत सत्रह सितंबर दो हजार तेईस से फॉर्म भरने शुरू किए गए थे, जबकि अंतिम तिथि पाँच अक्टूबर दो हजार तेईस थी। अभी इस योजना के तहत पहली किस्त जारी करने की घोषणा सरकार के द्वारा कर दी गई है। ladli behna awas yojana की पहली किस्त यानी पच्चीस हजार रूपए जल्द ही लाभार्थियों के बैंक खाते में जमा किए जाने वाले हैं। ladli behna awas yojana की पहली किस्त कब होगी जारी? मध्य प्रदेश राज्य की महिलाएं जिन्हें ladli behna awas yojana का लाभ मिलने वाला है, उनके बैंक खाते में योजना की पहली किस्त यानी पच्चीस हजार रूपए की सहायता राशि जून दो हजार चौबीस के अंतिम सप्ताह में कभी भी ट्रांसफर की जा सकती है। इसके पश्चात योजना की दूसरी किस्त पिचासी हजार रूपए की लाभार्थी महिला को दिए जाएंगे तथा अंत में बीस हजार रूपए की आर्थिक सहायता दी जाएगी। इस तरह महिलाओं को एक लाख तीस हजार रूपए की आर्थिक सहायता इस योजना के तहत प्राप्त होने वाली है। ladli behna awas yojana के लिए इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट: समग्र आईडी, आधार नंबर, मनरेगा जॉब कार्ड, बैंक खाता, ladli behna yojana की पंजीकरण संख्या। ladli behna awas yojana लिस्ट को कैसे डाउनलोड करें? सबसे पहले आपको ladli behna awas yojana ग्राम पंचायत सूची के लिए योजना की आधिकारिक वेबसाइट को ओपन करना होगा। इसके बाद होम पेज में दिए गए रिपोर्ट के सेक्शन में जाना होगा। इसके बाद आपके सामने ग्राम पंचायत, जनपद पंचायत और जिला पंचायत का विकल्प मिलेगा। इसमें आपको पंचायत बार के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। फिर जिले और ग्राम पंचायत का नाम सिलेक्ट करना होगा। आपके सामने एक नया पेज खुलकर सामने आएगा, जिसमें आपको संपूर्ण जानकारी देखने को मिलेगी। यहाँ आप अपना नाम खोज सकते हैं और इस तरह ग्राम पंचायत ladli behna yojana आवास लिस्ट में अपना नाम देख सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, क्योंकि सरकारी योजनाओं की सबसे पहले अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करवाई जाती है। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। दोस्तों, आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram Channel का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उस लिंक पर जाकर आप हमें Telegram Channel पर जरूर फॉलो करें। धन्यवाद।